हालंकि अभी मौनसुन के आने में समय है लेकिन बे मौसमी बारिश अभी से कहर बरभा रही है बारिश का कहर कपूर्थला के उंचा बेटगाओं में देखने को मिला है जहां एक घर की छत गिर गए जिसे मज़़ूरी करके रोजी रोटी कमाने वाले गरीब परिवार का से मिट्टी के कुछ टुकडे गिर रहे हैं लड़के ने तुरंत शोर मचाया और परिवार को बाहर निकाला जैसे ही परिवार के तीन सदस्यत कमरे से बाहर निकले कमरे की छत डह गई बच्चे ना गुडिया है ना लाघ एक देख जानके मोगा ना मोटा को दाड़ा सच्छें आजी मेरा नां कमल जी सेंगा जी पेंड उच्चा जी काफी बार्शा हों यहां ना कारण हो जिद्दा हाड़ी चाहत देख पी आजी पराणी सी किशात्त अजी जानी नकसान तो दा बचाईया पर दूज्जा उद्दा समून दा बहुत नकसान होया अंदर बैठे सी के सारे बाद जगे बाद निकले आजी काफी साल ही हो गया जब्दा पेंदे यहां भी गरांटा मिलने किया मिलने आपर कोई गरांड नी मिली अले तक लाग ला अजी लाग जगे लाग जब्दा नाल क्याम देना इदा मधा डीड़ नाव जगे अंदर बेठा नकसान हो सागता जी केड़े बले शाते डेक पेंडी यह जिए ते लूब मड़ा हाला जी शत्तां डिगंड लिया चोन लिया तरह जो मड़ा यह जो आपना जो शत्तां चो अजी लाग जब्दा जब्दा इस बार इस बार फार में गवारी पर आया जी बाबा चेरी हो गया जी ओव ही केंडे नहीं निकले हाले जी कोई जी ऑन्हने बताय कि छट गिरने से अंदर का सामान, बेट बिस्तर, बरतन सहीत अन्य सामान बुरी तरह से ख्षति ग्रस्थ ह उन्होंने कहा कि मकान के अलग-अलग हिस्सों में दरारे आ गई और वह कभी भी गिर सकता है इसलिए उन्होंने प्रिशाशन से परिवार को उचित सहायता मुहया करवाने की गुहार लगाई है हालंकि अभी मौनसुन के आने में समय है लेकिन बे मौसमी बारिश अभी से कहर बरभा रही है बारिश का कहर कपूर्थला के उचा बेट गाउं में देखने को मिला है जहां एक घर की छत गिर गए जिसे मज़ूरी करके रोजी रोटी कमाने वाले गरीब परिवार का रोजमर कुछ टुकडे गिर रहे है लड़के ने तुरंत शोर मैं चाया और परिवार को बाहर निகाला जैसे परिवार के तीन सदस्यत कमरे से बाहर निकले कमरे की छट डेह गई उन्होने बताये कि छट गिरने से अंदर का सामान बेट बिस्तर, बरतं सहीत अन्य सामान बूरी तर सिक्ष्यति ग्रस्त हो गया उन्होंने कहा कि मकान के अलग-अलग हिस्सों में दरारे आ गई और वह कभी भी गिर सकता है इसलिए उन्होंने प्रिशाशन से परिवार को उचित सहायता मुहया करवाने की गुहार लगाई है कपूर थला से गगन बहल की रिपूर्ट अब बूलेगा हिंदोस्तान